इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। L-pred Ophthalmic Suspension स्टेरॉइड्स नामक दवा के समूह से संबंधित है। इसका इस्तेमाल संक्रमण या एलर्जी के कारण आंखों में होने वाली लालिमा और सूजन के इलाज के लिए किया जाता है। यह शरीर में सूजन उत्पन्न करने वाले तत्वों को निकलने से रोककर लालिमा, खुजली और दर्द से राहत देता है। अगर L-pred Ophthalmic Suspension का पहली बार इस्तेमाल करने से पहले इसकी सील टूटी हुई है तो इसे इस्तेमाल न करें। इसका उपयोग करने से पहले अपने हाथों को धोएं। दवा लेना जारी रखें और जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता तब तक इसका सेवन बंद न करें। समय से पहले दवा बंद कर देने से बैक्टीरिया फिर से बढ़ सकते हैं, जिसकी वजह से इन्फेक्शन फिर से हो सकता है। इससे आंखों में जलन, जलन का एहसास और गीली आंखें हो सकते हैं। ये आमतौर पर अस्थायी होते हैं और समय के साथ ठीक हो जाते हैं। इससे आपकी नज़र धुंधली हो सकती है या थोड़े समय के लिए आपको नज़र से संबंधित अन्य समस्याएं आ सकती हैं। इसलिए जब तक आपको साफ दिखना शुरू न हो जाए तब तक ड्राइविंग या भारी मशीनरी का संचालन न करें। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो इस दवा का इस्तेमाल करने से पहले आपको अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।